हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नीलम। आज मैं बना रही हूँ matar paneer. बिल्कुल घर के besic saman से बनाएंगे, पर बनेगा बहुत ही ज़्यादा swadisht. बहुत सिंपल सी recipe शेयर करूँगी, तो आइए देखते हैं इसको किस तरह से बनाया जाता है। सबसे पहले मैंने ये मैंने एक बड़ी इलायची ली है और ये तेज़ पत्ता दो लिए हैं। इसके बाद ये आधा लीटर दूध फाड़कर मैंने घर में ही पनीर बना लिया है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है और अभी बिल्कुल एकदम ताज़ा पनीर है ये। इसके बाद ये मैंने एक कटोरी मटर ली है। ये उबली हुई मटर लेना है, कच्ची बिल्कुल नहीं लेना है। अगर आपके पास फ्रोजन है मार्केट की तो वो बॉईल की हुई पहले से रहती है। ये मैंने थोड़ी सी मलाई और थोड़ा सा दूध लिया है, आधी कटोरी करीब लिया है। अब इसके बाद एक मिर्च, तीन प्याज मीडियम साइज़ के और एक मैंने लहसुन की कली ली है। तो सबसे पहले हम एक मसाला बनाएंगे, उसके लिए हम प्याज वगैरह काटेंगे। तो हमें मिर्ची को मोटा-मोटा तोड़ लेना है। इसके बाद में प्याज को रफली चॉप करना है। छिलके मैंने निकाल दिए हैं और प्याज को मैंने धो भी लिया था, तो इतना मोटा-मोटा काटना है। अब एक मिक्सी का पॉट लेंगे, उसमें हम प्याज डाल देंगे और उसके बाद मिर्च और लहसुन। आप चाहें तो मिर्च ज़्यादा कम अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मैंने थोड़ी कम डाली है मिर्च, तो ये मैं मिर्च डाल दूंगी। और इसका एक हमें दरदरा सा पेस्ट बना लेना है, बहुत फाइन पेस्ट नहीं बनाना, फिर सब्जी में स्वाद नहीं आता है। तो देखिए मैंने एक दरदरा सा इसका पेस्ट बना लिया है। तो चलिए अब सब्जी बनाना शुरू करते हैं। गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है, इसमें मैं डालूँगी ऑयल। तो मैं इसमें डाल रही हूँ तीन टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा ऑयल डाला है मैंने। और इसके बाद में मैं इसमें तेज़ पत्ता डाल दूँगी। राई जीरा बिल्कुल मत डालिए, जो भी डालना है खड़े मसाले। और जो बड़ी इलायची है उसको मैंने थोड़ा सा क्रश करके डाला है, इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और इसके बाद जब ये अच्छे से थोड़ा सा भुन जाएगा, उसके बाद में मैं इसमें जो हमारा पिसा हुआ मसाला था वो हम डाल देंगे। और इसको कंटिन्यू तुरंत ही चला दो, नहीं तो क्या होगा ये प्याज जलने लगता है। इसके बाद हल्का सा नमक डालेंगे और इसके बाद हम इसे चलाएंगे और प्याज को हमें हल्का गुलाबी होने तक भूनना है। तो बहुत ज़्यादा मत ब्राउन कीजिएगा, हल्का गुलाबी होने तक हमको भून लेना है इसको। तो देखिए हल्का गुलाबी हो गया है, इसको मैं चला देती हूँ अच्छे से। नमक डालने से क्या होता है, प्याज है ना जल्दी से ब्राउन भी होता है और जल्दी से पक जाता है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे तो आधी छोटी चम्मच इसमें जाएगी हल्दी, और इसके बाद में हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च। तो मैंने आधी छोटी चम्मच डाली है, आप ज़्यादा कम अपने हिसाब से डाल सकते हैं। इसके बाद जाएगी धनिया, एक छोटी चम्मच, गरम मसाला। मसाले थोड़े तेज़ डालना है हमको, आधी छोटी चम्मच। और इसके बाद हम इसको चला देंगे। तो क्या होता है, जब भी हम प्याज में सूखे मसाले डालते हैं ना तो हल्का सा पानी डाल देना चाहिए, बिल्कुल थोड़ा सा। इससे क्या होगा, मसाले फूलेंगे और जो हल्दी, धनिया, मिर्च मसाला डाला है, वो जलेगा भी नहीं। तो देखिए, अब गैस के फ्लेम को हम स्लो करेंगे और इसको हम कंटिन्यू भूनेंगे। तो देखिए, काफ़ी देर तक भूनने के बाद में इसका कलर इतना ब्राउन हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी मलाई और दूध। आपके पास अगर क्रीम है तो आप क्रीम डाल सकते हैं इसमें। और उस कटोरी में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसमें मिक्स कर दिया है और इसको अभी हम चलाएंगे। तो ये जो दूध है इसको थोड़ा भून जाना चाहिए, तो थोड़ी देर हम इसको भूनेंगे। तो देखिए स्लो पर करिए सारा, ये जो प्रोसेस है वो स्लो पे होगा। थोड़ी देर में ही इसमें ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम इसकी कंसिस्टेंसी सेट करेंगे। आपको कितना गाढ़ा, कितना करी रखना है, कितना नहीं रखना है, उस हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी सेट करेंगे। तो अब इसमें थोड़ा धनिया डाल देंगे। तो मैंने पानी तो अपने हिसाब से डाल दिया है और अब हम इसमें धनिया डालेंगे। इसके बाद में हम इसमें मटर डाल देंगे। तो मटर हमारी उबली हुई है तो हमें कुक करने की ज़रूरत ही नहीं है। मैंने क्या किया था, ये फ्रेश मटर है तो कुकर में मैंने एक सीटी लगा ली थी पानी डालकर और हल्का सा नमक डालकर। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। तो नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिए और इसके बाद हम इसको अच्छे से थोड़ी देर कुक होने देंगे, जब तक इसमें ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। तो देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है और इसके बाद में हम इसमें पनीर डालेंगे। तो पनीर का सिस्टम ये होता है, पनीर डालने के बाद इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं चाहिए, नहीं तो पनीर जो है वो रबड़ जैसा हो जाता है। तो पनीर डालो और बस मुश्किल से एक या डेढ़ मिनट इसको बॉईल करो, बस हो गया। तो मैंने थोड़ा सब्जी को पतला रखा है क्योंकि चावल वगैरह के साथ खाते हैं ना तो बहुत टेस्टी लगता है और ठंडा होने के बाद तो वैसे भी हल्की सी सब्जी गाढ़ी हो जाती है। कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए। Please like, share and subscribe.
देखिए बनकर एकदम तैयार है। बस ज़्यादा हमको कुक नहीं करना है। पनीर को आप फ्राई करके भी डाल सकते हैं, पर मैं कच्चा डालना पसंद करती हूँ। तो चलिए गैस कर देते हैं बंद और इसको एक बाउल में निकालते हैं। तो इसको मैं निकाल लेती हूँ। इसको आप पराठे के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। रोटी के साथ भी अच्छी लगती है। चावल के साथ जो प्लेन राइस होते हैं ना, उसके साथ तो बहुत टेस्टी लगती है। वैसे तो आप जीरा राइस वगैरह कैसे भी खा सकते हो। थोड़ा धनिया डाल दिया ऊपर से। और इसके बाद मैंने दो पनीर के पीस बचा के रखे थे, तो मैं इसे ग्रेट करके डालूँगी तो देखने में बहुत सुंदर लगता है ये। तो देखिए हमने घर के सामान से फटाफट matar paneer बना लिया और बहुत स्वादिष्ट बना है। तो अब मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ।